हमारे जितने भी मित्र यूपी पुलिस की परीक्षा दिए थे और उन्होंने बहुत मेहनत से परीक्षा दी थी, रात दिन एक करके तैयारी करके उन्होंने परीक्षा दी थी। अभी एक सदमे से बाहर आए ही थे कि जो पेपर लीक हो गया, परीक्षा रद्द हो गया, उनकी पूरी मेहनत बेकार हो गई। जैसे ही वो एक सदमे से बाहर आए थे, तब से उन्हें दूसरा सदमा यहाँ पे मिलने वाला है कि कहीं ये यूपी पुलिस की परीक्षा को ख़त्म होते होते या ज्वाइनिंग होते होते 2027 तो नहीं आ जाएगा। जी हाँ मेरे मित्र, आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि क्या जो 2027 में विधानसभा का चुनाव है, कहीं उस चुनाव में इस भर्ती का प्रयोग तो नहीं किया जाएगा। ये एक बड़ा मुद्दा है आप सभी के सामने। तो सभी छात्र यहाँ पे डरे हुए हैं क्योंकि देखिए अब लगातार यह बात चल रही है कि परीक्षा जो है पहले फिजिकल कराई जाएगी। ये एक बहुत बड़ी विडंबना सभी छात्रों के सामने आ चुकी है कि वो अब फिजिकल की तैयारी करें कि लिखित परीक्षा की तैयारी करें, या फिर उनके मन में ये डर जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में बैठ गया है कि परीक्षा 2027 में पूरी होगी। जी हाँ मेरे मित्र, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 50 लाख छात्रों ने फॉर्म डाला है। अगर फिजिकल होगा तो फिजिकल पूरा होना आम नहीं होता है। ज़रा आप सोचिए कि जब कुछ हज़ार छात्रों का फिजिकल होता है, उसे पूरे होने में दो से तीन महीने लग जाते हैं, तो 50 लाख छात्रों का जो है पूरा कैसे होगा। तो ये एक बड़ी संशय हो गई है मन में कि लगातार छात्र इस बात को डर रहे हैं कि अब क्या होगा। और आप ये भी बात चल रही है कि कहीं परीक्षा ऑनलाइन तो नहीं होगी। और अगर आप ज़रा सोचिए कि 50 लाख छात्रों की परीक्षा अगर ऑनलाइन होती है तो ऑनलाइन कराते कराते उन्हें छः से सात महीने लग जाएंगे। और आप सभी जानते हैं कि अभी तक जो है अब फिर से जो भर्ती बोर्ड जो फिर से गठित किया जा रहा है और फिर से अब कोई भी कंपनी यह जिम्मेदारी नहीं ले रही कि वो परीक्षा करा पाएगी या फिर परीक्षा नहीं करा पाएगी। तो बहुत मन में संशय बना हुआ है और लगातार छात्र बस यही पूछ रहे हैं कि फिजिकल की तैयारी करें कि लिखित तैयारी करें कि ऑनलाइन हो, कैसे क्या होगा। तो मैं आप सभी से कहूँगा कि पूरा तनाव छोड़कर आप अभी लिखित की भी तैयारी शुरू करिए, यानी आप पढ़ाई भी करते रहिए और शाम के एक दो घंटे आप दौड़ने में भी बिताइए, यानी अपने फिजिकल की भी तैयारी शुरू करिए। और एग्ज़ाम 2026 में हो भी सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि अभी जब छः सात आठ नौ महीने बाद आपकी परीक्षा कराई जाएगी तो उस समय आज से आठ नौ महीने बाद जो छात्र अठारह साल पूरे हो जाएंगे वो भी कहेंगे कि मुझे शामिल करो, तो वो धरना प्रदर्शन भी दे सकते हैं। और इस प्रदर्शन के बाद अगर फिर ये होता है कि फिर से पोर्टल ओपन किया जाएगा और सभी छात्र फिर से फॉर्म फिलअप करेंगे, तो जो छात्र ओवर एज हो गए होंगे उनका क्या होगा, तो वो धरना प्रदर्शन कर सकते हैं, यानी बहुत विवाद होगा अब इसमें। और अब देखना ये है कि होता है क्या, बट आप सभी को तैयारी कंटिन्यू रखनी है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। और देखिए क्या होता है यार, बहुत संशय बना हुआ है, बट मैं आप सभी से कहूँगा कि इसी के साथ आप फिजिकल और लिखित दोनों तैयारी करते रहिए, क्योंकि वर्तमान में बेरोज़गारी की दर इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि मेहनत आपको कंटिन्यू रखना होगा। तो मेरा आप सभी को यही सलाह है। अब मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, और फिर भी देखते हैं क्या होता है। आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।